धनवार प्रखंड क्षेत्र में नहीं थम रहा है गरीबों की अनाज की कालाबाजारी। आज भी पंडरिया पंचायत के डीलरों द्वारा अनाज वितरण में काफी अनियमितता बरती जाने को लेकर स्थानीय मुखिया प्रतिनिधि कांग्रेस यादव व ग्रामीणों ने शिकायत करने को लेकर एमओ कार्यालय धनवार पहुँचे, जहाँ एमओ अनुपस्थित रहने के कारण एमजीएम को इसकी जानकारी दी गई। इस दौरान मुखिया प्रतिनिधि कांग्रेस यादव ने कहा कि पंचायत में छह डीलर हैं, जिसमें से तीन डीलरों ने सही सलामत दोनों माह का राशन उपभोक्ताओं को दे दिया और माँ देवी स्वयं सहायता समूह रदबाद, शिवशक्ति स्वयं सहायता समूह बादीडी तथा देवी स्वयं सहायता समूह तथा देवी स्वयं सहायता समूह तेलनुंडी द्वारा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना द्वारा दी जाने वाली राशन वितरण नहीं किया गया। कहा कि आज से तीन दिन पूर्व संबंधित मामलों पर धनवार एमओ से बातचीत कर कहा कि अनाज वितरण में गड़बड़ी को लेकर ग्रामीणों से शिकायत आ रही है। कई डीलर द्वारा अनाज एक माह तो कई डीलर दो माह का अनाज बांट रहे हैं, जिसको लेकर कार्डधारियों से बातचीत के दौरान गाँव में सर्वे किया गया तो सही पाया गया। कहा कि उक्त गाँव में कुछ डीलर ऐसे भी हैं जो दोनों राशन वितरण कर दिए हैं तथा कुछ डीलरों द्वारा एक ही राशन मिलने की बात बता रहे हैं। वहीं धनवार आपूर्ति विभाग से जानकारी लेने पर कहा गया कि दो महीने का पूरा राशन डीलरों को भेजा जा चुका है। कहा कि डीलर के गोदाम में राशन भी मौजूद रहने के बाद भी तरह तरह का बहाना बना रहे हैं। कहा कि संबंधित मामलों को लेकर एमओ कार्यालय आए हुए हैं। जिन डीलरों द्वारा अनाज वितरण में कालाबाजारी की है, अगर जांच कर कार्रवाई नहीं की गई तो वहां के ग्रामीणों के साथ मिलकर प्रखंड आपूर्ति कार्यालय के समक्ष अनशन पर बैठने के लिए मजबूर हो जाएँगे। वहीं माले नेता विनय संथालिया ने कहा कि जांच के बाद कुछ डीलर राशन बांट दिए और कई डीलर के दुकान में राशन मौजूद रहने के बाद भी नहीं बांट रहे हैं। इससे कहीं न कहीं कालाबाजारी की ओर इंगित करता है। इसको 24 घंटे के भीतर तत्काल एमओ जांच डीलर के गोदाम को जांच हो, पब्लिक के बीच अनाज वितरण हो, दोषी डीलरों पर मुकदमा दर्ज हो। ऐसा नहीं होने पर कल के बाद पंडरिया पंचायत के सैकड़ों ग्रामीण डीलर के खिलाफ अनशन पर बैठने को बाध्य होंगे।
हम मांग कर रहे हैं कि 24 घंटा के अंदर तमाम डीलरों का गोदाम जाँच हो और पब्लिक के बीच में अनाज का वितरण हो और दोषी डीलरों के ऊपर मुकदमा दर्ज हो।
हम आज से तीन दिन पहले यहाँ के एमओ साहब से बात किए, जब पब्लिक का शिकायत आना शुरू हुआ कि मुखिया जी हमारे पंचायत में बगल में शक्ति राय हैं, जिन्होंने इस माह में दो बार अनाज दे रहा है, एगो फ्री वाला एगो पैसा वाला। इसके बगल में ही जितेंद्र यादव डीलर है, जिन्होंने मात्र एक माह का दे रहा है। उसके बगल में आपका है ये गुड्डू सिंह है खेसनाल का, वो भी एक ही माह का दे रहे हैं। ये पब्लिक का शिकायत है जो हमको सुनने को मिला। उसके बावजूद फिर से हम लोग को एक और आया मिलने यहाँ का बसंत भोक्ता, शिव शक्ति शंकर भोक्ता जो है वो भी एक ही माह का दे रहे हैं। और इस शिकायत पर जो है सो हम लोग ग्रामीण से जब हम भी जांच करना शुरू किए तो हकीकत में पता चला कि इन लोग एक ही माह का अनाज वितरण किए। बाकी डीलर, चार डीलर और है मेरे पंचायत में, जहाँ की ग्रामीणों से मैं जाँच किया तो हमको मिला कि उन लोग बोला कि नहीं, हम लोग को हर दो माह का चावल मिला, एक फ्री एक पैसा वाला। इस पर हम एमओ साहब से वार्ता की। एमओ साहब ने बोला कि मैं आपके पंचायत का अनाज मई का सिर्फ गेहूँ भी नहीं थी, मई का मैं फ्री वाला अनाज भेजा हूँ, बाकी अप्रैल और मार्च अप्रैल तक का अनाज मैं आपका गेहूँ चावल सब भेज दिया हूँ। और अभी भी हम लोग हमारे कुछ डीलर हैं जिनका गोदाम में आज भी भरा हुआ है, जिस पर हम लोग बात किए। जैसे मान लिया रतबाद में ही जितेंद्र यादव डीलर जिनसे हम लोग बात किए तो बोला मेरा गेहूँ आया चावल नहीं आया, और चावल आएगा तब वितरण हुआ। गोदाम से पता चलता है कि नहीं, जब हम गेहूँ भेज दिया आपका ये अप्रैल और मार्च का गेहूँ है, मैं अप्रैल का भी नहीं मार्च का गेहूँ भेजा हूँ, तो अभी तक वो वितरण नहीं हुआ।
के सैकड़ों ग्रामीण एमओ के पास राजकुमार यादव के नेतृत्व में आए थे और उन दिन ग्रामीणों की शिकायत थी कि तमाम डीलरों का गोदाम भरा हुआ है, मगर पब्लिक के बीच में मार्च महीना का गेहूं से लेकर अप्रैल महीना का चावल तक कुछ वितरण नहीं हुआ। तत्काल एमओ ने जांच भी किया, उनके जांच के बावजूद मात्र दो तीन डीलरों ने ही अनाज बांटा और बाकी डीलरों का गोदाम अभी तक भरा हुआ है, उन्होंने बांटना शुरू नहीं किया है। इससे स्पष्ट पता चलता है कि विभाग का डर कालाबाजारियों के अंदर से निकल चुका है। अब विभाग की संलिप्तता इस, इस प्रकार हो चुकी है डीलरों के साथ कि वो जनता के अनाज को बंटवाने के लिए दबाव बनाने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं।
मई माह का अनाज सभी डीलर को दिया जा चुका है और मई माह का अनाज वितरण करने हेतु निर्देशित भी किया गया है। अगर जैसा आपने बताया कि तीन डीलर पर आरोप है तो निश्चित रूप से उन्होंने अगर वितरण नहीं किया होगा तो जांच करके उन पर कार्रवाई की जाएगी और वितरण अविलंब विद इन थ्री डेज कर दी जाएगी।
Bureau report, V Time News, Rajdhanwar.